कानपुर से बड़ी खबर, चौबेपुर के चर्चित bikru Kand का ये पूरा मामला है। मनु पांडे को पुलिस ने आरोपी बनाया है। ऑडियो वायरल होने के बाद चर्चाओं में आई थी और आरोपी के खिलाफ एनबीडब्ल्यू जारी किया गया है, संपत्ति कुर्क करने का आदेश दिया गया है। तो आदेश जारी होने के बाद से मनु पांडे फरार है। एक मकान में होने की पुलिस को जानकारी मिली है। बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। तो आरोपी के खिलाफ एनबीडब्ल्यू जारी किया गया है, संपत्ति कुर्क करने का आदेश भी दिया गया है। तो आदेश जारी होने के बाद से ही मनु पांडे फरार है। वहीं मनु पांडे के एक मकान में होने की पुलिस को जानकारी भी मिली है। बड़ी खबर। खबर पर ज्यादा जानकारी के साथ हमारे सहयोगी राहुल भदौरिया हमारे साथ जुड़ गए। राहुल, क्या कुछ निकलकर सामने आ रहा है इस पूरे मामले में? मनु पांडे को अब आरोपी बनाया गया है।
बिल्कुल, आपको बता दूं साहिल कि जिस तरीके से 2 और 3 जुलाई की रात में ये 2020 में ये कांड हुआ था, जिसमें गैंगस्टर विकास दुबे नामक कुख्यात अपराधी ने 8 पुलिसकर्मियों की बेरहमी से हत्या कर दी थी, जिसमें से एक जो है सीओ भी उसमें देवेंद्र मिश्रा शामिल थे। आपको बता दूं कि जिस महिला के घर पे सीओ की हत्या करी गई थी, ये वही महिला जो है मनु पांडे है। मनु पांडे के ससुर का उस पूरे मामले में एनकाउंटर किया गया था और मनु पांडे का पति कहीं ना कहीं उसी मामले में अभी भी सलाखों के पीछे है। लेकिन आपको बता दूं कि मनु पांडे इसी पूरे मामले से काफी चर्चा में आई थी। लगातार उसके ऑडियो वायरल हो रहे थे जिसमें वो सिम तोड़ के फेंकने की बात कर रही थी, कहीं पे जो है वह जो है अपने पति को बचाने का पूरा प्रयास कर रही थी। फिर इस पूरे मामले में कई वीडियो भी उसके वायरल हुए थे जिनका स्टिंग किया गया था, जिसमें वो कई जो है बातें भी कबूल उसने करी थी। लेकिन पुलिस ने उस टाइम उसको सरकारी गवाह बनाया था, उस टाइम उसको मुलजिम नहीं बनाया था। लेकिन पूरे मामले की विवेचना चल रही थी साहिल, तो जो सूत्र बताते हैं उसमें यह निकल के सामने आया है कि 2021 में ही मनु पांडे को इस पूरे मामले में आरोपी मान लिया गया था और मनु पांडे के खिलाफ जो है आरोपी मान के कोर्ट में चार्जशीट भेज दी गई थी। अब उस पूरे मामले में लगातार मनु फरार चल रही थी और मनु को जो है 2022 में मनु पांडे का जो सूत्र बताते हुए एनबीडब्ल्यू जारी होता है, लेकिन मनु पांडे फिर भी कोर्ट में नहीं हाजिर होती है। तो 2022 में 82 की कार्रवाई मनु पांडे के खिलाफ, 23 में जो है मनु पांडे के खिलाफ 82 की कार्रवाई होती है और अब 2024 में जो है वो 83 की भी, यानी संपत्ति कुर्क की कार्रवाई जो है वो मनु पांडे के खिलाफ होने जा रही है और मनु पांडे लगातार इस पूरे मामले में फरार है। हालांकि पुलिस को कई इनपुट्स मिले हैं कि वो किसी प्लॉट में, किसी मंधना में, कहीं अपने भाई के यहाँ, तो इस तरीके के कई इनपुट्स पुलिस को मिल रहे हैं कि मनु पांडे यहाँ छुपी हो सकती है। तो पुलिस लगातार उसकी गिरफ्तारी का प्रयास भी कर रही है। अब देखने वाली बात ये होगी कि मनु पांडे कोर्ट में सरेंडर करती है या फिर कानपुर पुलिस उसको पकड़ने में जो है कामयाब होगी। लेकिन एक बात साहिल और इसमें जो है वो सवालों के घेरे में है कानपुर पुलिस के लिए कि अगर 2021-22 में ही मनु पांडे का एनबीडब्ल्यू जारी हो गया था तो क्या मनु पांडे अभी तक फरार थी? मनु पांडे पुलिस के टच में नहीं थी, या फिर मनु पांडे बिकरू में नहीं रह रही थी, या वो कानपुर छोड़ के ही चली गई थी? जो सूत्र बताते हैं वो ये है कि मनु पांडे कहीं ना कहीं कानपुर में ही थी, लेकिन अगर 2022 में एनबीडब्ल्यू मनु पांडे का जारी हुआ था तो 23, 24 और 22 यानी 2 साल से ऊपर का अधिक समय हो गया है, मनु पांडे को अब तक जो कानपुर पुलिस है वो क्यों नहीं पकड़ पाई? साहिल।
चलिए राहुल, हमारे साथ जुड़ने के लिए, इस तमाम जानकारी के लिए आपका बहुत शुक्रिया।